किन्नर, पहले गा के दिखा या नाच के, तब नेग दूंगा दिवाली का, दुकानदार निशा से बोला। अरे सेठ, अपनी पूरी जिंदगी काट दी इस बाजार में, हम तो नाच गा के ही खाते हैं उम्र भर, हमें कौन सा कोई काम देता है जो हम भी तरीके से खाएंगे, निशा बोली। क्या बात है, बड़े बड़े डायलॉग मारने लगी है, हम तो यूं ही मर जाते तुझ पर, बड़े ही ओछे तरीके से वह दुकानदार बोला। सेठ, टाइम खोटी ना कर, तबीयत ठीक नहीं है मेरी, अभी बाजार घूमना है, तू दो सौ रुपये से ज़्यादा देता है नहीं, टाइम की मगजमारी कर देता है, निशा बोली। ये लो, आज दो सौ पचास रुपये दूंगा, नाचना तो पड़ेगा ही, दुकानदार फिर बोला। रकीब, मार ढोलक पे थाप, डांस देख के ही देगा ये, काहे बात के बड़े लोग, तुमसे तो हम किन्नर अच्छे, कोरोना काल में सबकी कमाई की लगी पड़ी है, सोच के जिसने जो दिया दिवाली के त्योहार के नाम पर वही पाके खुश हो रहे हैं, लेकिन तू ठहरा मर्द जात, पहले आंखें सेक ले अपनी, तभी निकलेंगे तेरे हाथ से पैसे, कहते हुए निशा ने नाचना शुरू किया। थोड़ी ही देर में वह थक गई और दुकानदार जो पैसे घुमा रहा था उसे लेकर ताली बजाते हुए आगे बढ़ी। स्नेहा बहुत देर से उसी दुकान में ये सब तमाशा देख सुन रही थी, तभी जैसे उसे कुछ याद आया, अपने पर्स से कुछ पैसे निकालते हुए निशा के पीछे दौड़ी तो देखा कि निशा दुकान से कुछ दूर एक गली में मुड़ गई। वह भी आवाज़ लगाते हुए पीछे गई, सुनिए सुनिए, रुकिए। लेकिन निशा को स्नेहा की आवाज़ जैसे सुनाई ही नहीं दी और वह दोनों गली में मुड़ गए थे। स्नेहा भी उस गली की ओर चली गई। तभी देखा कि एक पैड़ी पर बैठकर वह बहुत जोर से सांस ले रही है। अरे क्या हुआ इन्हें? अपने पर्स से पानी की बोतल उसकी तरफ बढ़ाई। अरे कुछ ना दीदी, तबीयत ठीक ना है, डायबिटीज़ है, बीपी है और भी न जाने कितने रोग हैं, और सबसे बड़ा रोग तो हम लेके पैदा हुए हैं, किन्नर का ठप्पा। अब उम्र हो गई है लेकिन पेट के लिए बाहर निकलना पड़ता है। एक जमाना था जब आसपास निशा की बधाइयों और नाच मशहूर था। हम तो कुदरत के मारे हैं, ऊपर से ये कोरोना ने पेट पर लात मार रखी है। अभी वो कमबख्त दुकान वाला मुआ नचवा दिया इसे, अब शरीर साथ ना देता इसका। साथ में ढोलक वाला रकीब बोला। पानी पीकर थोड़ा सुस्ताते हुए बोली, भगवान तुझ पर मेहर करे दीदी, हम पर लोग बोल के भी ना तरस खाते, तू पानी पिला रही है? निशा अपने सख्त अंदाज में बोली। वो उस दुकान में मैं भी खड़ी थी, लेकिन आपकी बहस हो गई, उसी चक्कर में मैं भूल गई। मैं दिवाली का नेक देने आई थी तुम्हारे पीछे। ये लो, पाँच सौ रुपये बढ़ाते हुए बोली, तुम्हें दवा की ज़रूरत है तो मैं वह मेडिकल शॉप से दिलवा सकती हूँ। कोई काम क्यों नहीं कर लेती? आजकल तुम्हारे लिए भी गवर्नमेंट बहुत कुछ कर रही है, अपना ध्यान रखो, स्नेहा उसको सलाह देते हुए बोली। तेरे बच्चे जीवें, परिवार खुश रहे, तूने बिना कहे मुझे नेक दिया, ऊपर वाला तेरी झोली भरे। पचपन साल की हूँ मैं, जब से होश संभाला तब से नाचना गाना ही सीखा, अब कितने दिन के हैं, कट ही जाएगी जिंदगी, बस अब शरीर साथ नहीं देती दीदी, निशा बोली। अकस्मात स्नेहा के मन में एक सवाल के प्रति जिज्ञासा पैदा हुई। उसने बोला, बुरा ना मानो तो एक बात पूछूं? मन ना करे तो जवाब मत देना। पूछो पहले, फिर डिसाइड करूंगी, धीमे से मुस्कुराती हुई निशा बोली। किन्नरों के अलावा जहां तुमने जन्म लिया वह परिवार भी तो याद आता होगा। मालूम है तुम्हें कि कौन है तुम्हारे माँ बाप, या तुम्हें इस बारे में बताया नहीं जाता? अब जमाना बहुत बदल गया है, क्या पता उम्र के इस पड़ाव में तुम्हारा दर्द देखकर तुम्हें कुछ मदद कर दे। अगर मन दुखे तो जवाब मत दो। पता नहीं पूछने का मन किया तो पूछ लिया। स्नेहा कुछ असमंजस की स्थिति से रूबरू होते हुए उनसे बोली, अब पत्थर से तो जन्म नहीं लिया, आए तो हम भी माँ की कोख से हैं। एक लंबी गहरी सांस लेते हुए निशा बोली, मैं ग्यारह साल की थी जब मुझे मेरे घर वालों ने किन्नरों को सौंपा। कई लोग बहुत छोटे में भी सौंप देते हैं। शहर के बहुत प्रतिष्ठित परिवार में जन्म हुआ था मेरा। घर की पहली संतान थी। ग्यारह साल तक माँ की ममता जगी रही मेरे लिए। फिर दूसरा बच्चा हुआ, मुझसे तीन साल छोटा। तब से मैं भारी लगने लगी। एक दिन मुझे चांदनी मौसी को सौंप दिया। बस इतना याद है, तीन दिन खूब रोई थी। फिर उसी किन्नर समाज में धीमे धीमे रम गई, सब भूल गई। एक बार चांदनी मौसी से पूछा था अपने घर का पता, तब अट्ठारह साल की थी। उन्होंने बताया तो मिलने भी गई, लेकिन मेरी ही माँ ने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया। मैं उनकी मजबूरी समझ गई कि इस समाज से मेरे लिए लड़ने की हिम्मत उनमें नहीं रही होगी। लेकिन एक बात मुझे आज तक नहीं समझ आई कि उन्होंने मेरी मजबूरी क्यों नहीं समझी।
कि इसमें मेरी क्या गलती थी। मुझे भगवान ने ऐसा ही बना के भेजा। आदमी और औरत का रूप भी उसने ही बनाया और मेरा भी, लेकिन मेरे रूप का इतना तिरस्कार क्यों? एक माँ जिसने मुझे भी नौ महीने में जन्म दिया, कुदरती चीज़ें, दर्द, ममता सब उसने मेरे लिए भी बराबर महसूस किया होगा। अगर उस दिन वह एक बार मुझे पहचान लेती तो क्या जाता। मैं वहाँ रहने नहीं गई थी, मैं तो अपने माँ बाप को देखना भर चाहती थी। बोलते हुए निशा का गला सूख रहा था और आंखें नमी लिए थी। कुछ अजीब संजोग था। फिर अचानक अपने को संभालते हुए स्नेहा की तरफ देखते हुए निशा बोली, हमको जमाना कठोर बोलता है, बदतमीज बोलता है। आप बताओ, जन्म लेने से लेकर मरने तक जो तिरस्कार, शोषण, सामाजिक दबाव, मानसिक शोषण हमें मिलता है, जैसे हम इंसान हैं ही नहीं। तो बताओ दीदी, आप क्या कोमलता से व्यवहार करते? अगर हम कठोर ना हों और हमारी बद्दुआ का खौफ ना हो तो शायद इससे भी बुरे हालात हों हमारे। सबके परिवारों के लिए दुआ बधाइयाँ देते हुए अपने परिवार की याद तो आती है ना? हमें भगवान ने ऐसी सज़ा क्यों दी जो गुनाह हमने किया ही नहीं? यह समझ नहीं आया आज तक। मैं ही नहीं, हर किन्नर रोज शायद अपने से यही सवाल करता होगा। कहते हुए उसकी आंखें भर आई। स्नेहा उसकी बातें सुन के जड़त्व सी खड़ी रही। पहली बार किसी किन्नर के आंखों में आंसू देखकर वह अंदर तक जैसे हिल गई। तभी निशा ने उसके सर पे हाथ फेरते हुए अपने अंदाज में उसे दुआएं देकर ग्यारह रुपए उसके हाथ पर रखते हुए बोली, ये ले मेरे तरफ से दिवाली का शगुन, अपने घरवाले के पर्स में अलग से रखना। परमात्मा खुशियों से उसकी कमाई में दिन दोगुनी रात चौगुनी बरकत दे, तू सबको देने वाली बने। स्नेहा को उसकी दुआएं अपने दिए हुए पाँच सौ रुपये से कहीं अधिक मूल्यवान लग रही थी। तभी निशा ताली बजाते हुए उस गली की दूसरी दुकान में बढ़ गई। स्नेहा के कानों में निशा की आवाज़ जैसे गूंज रही थी, जो गुनाह हमने किया ही नहीं उसकी सज़ा क्यों? दोस्तों, हमें प्रकृति की किसी भी रचना के प्रति राय तब बनानी चाहिए जब उसके पीछे का संघर्ष से हम वाकिफ हों। हम कई समुदायों के प्रति यह सोचते हैं कि ये लोग ऐसे ही होते हैं या उनके पास कोई इमोशन नहीं होता, ये तो श्रापित हैं, लेकिन परमात्मा ने तो बिना दिल और दिमाग के साथ किसी को इस संसार में भेजा ही नहीं।
आजकल किन्नरों के उत्थान के लिए कई योजनाएँ, समानता देने की बातें, उनको सामान्य समझने की गुजारिश, ये सब बातें कही जाती हैं। लेकिन ज़रूरत है पहले हम अपने व्यक्तिगत दृष्टिकोण में बदलाव लाएँ। इस पृथ्वी में जो भी परमात्मा प्रदत्त है वो उसकी सर्वश्रेष्ठ रचना है। धन्यवाद।